हेलो दोस्तों, मेरा नाम है gulshn Singh Gulati, sales trainer, motivational speaker और लीडरशिप कंसल्टेंट। और थंबनेल में आपने टॉपिक देख लिया होगा, दुनिया का सबसे आसान CLOSING का तरीका जिसे हम लोग कहते हैं अज्यूम CLOSING। दोस्तों, अज्यूम CLOSING को कुछ लोग ASSUME CLOSING भी कहते हैं, इस CLOSING को कुछ लोग असम्प्टिव क्लोज भी कहते हैं, कुछ लोग प्रिजम्पटिव क्लोज भी कहते हैं और कई लोग इसे ऑर्डर शीट CLOSING भी कहते हैं। ये अलग-अलग नाम है पर मकसद सबका एक ही है। दोस्तों, जब भी आप कोई प्रोडक्ट अपने कस्टमर को दिखा रहे होते हो, या तो आप प्रोडक्ट का डेमो दे रहे होते हो या कोई कॉन्सेप्ट होता है जिसकी प्रेजेंटेशन दे रहे होते हो, आप बहुत एक्साइटेड होकर प्लान शुरू करते हो, प्रोडक्ट से मिलने वाले बेनिफिट्स बताते हो, सारी चीजें बहुत एक्साइटमेंट से करते हो। बट जो एंड पार्ट आता है, किसी भी प्रेजेंटेशन का एंड पार्ट होता है CLOSING करके, वो आप पैसे उठाते हो, चेक उठाते हो या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की बात करते हो, वहाँ पर मैंने क्या देखा है, नाइंटी परसेंट लोग, 90% लोग उनके मन में एकदम दिल धड़कना बहुत तेजी से शुरू हो जाता है, डरना शुरू कर देते हैं कि अब मैं CLOSING की बात करूँगा तो मेरा सामने जो प्रोस्पेक्ट बैठा है ये क्या फील करेगा। दोस्तों, इसकी वजह यह है क्योंकि CLOSING की सही स्ट्रैटेजी कभी-कभी नहीं होती, तो हम लोग बेकार की बातों में उलझ जाते हैं, इधर-उधर की बातें करते रहते हैं और मुद्दे पर आ नहीं पाते, जो पैसे मांगने का मुद्दा है उस पर आ नहीं पाते। तो आइए CLOSING को जानते हैं हम लोग। ASSUME CLOSING, ASSUME CLOSING का मतलब क्या है कि आप सेलर जो है, सेलर ये अज्यूम कर चुका है कि बायर ऑलरेडी मेरा प्रोडक्ट खरीदने की बात मान चुका है, बायर ने बोला नहीं है। और अगर आप इस अंदेशे में बैठे हैं, आप इस अनुमान में बैठे हैं कि आपने प्रोडक्ट बहुत बढ़िया से समझा दिया, कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से बता दिया, अब तो सामने वाला जो इंडिविजुअल है खुद से बोलेगा, बताइए सर आपका प्रोडक्ट कितने रुपए का है, कब खरीदना है, कहां खरीदना है, मैं बिल्कुल खरीदने को तैयार हूं। दोस्तों, ऐसे लोग जो हैं हमें 1000 में से कोई एक मिलता है जो खुद से आकर बोलता है और खुद से सारी बातें होती हैं। वहां पर आपको CLOSING करनी है। तो ASSUME CLOSING का मतलब है मान लेना, ये मान लेना, कहा नहीं आपके कस्टमर ने, बट ये मान लेना कि मेरा कस्टमर खरीदने के लिए तैयार है। अब अगर वो खरीदने के लिए तैयार है तो आपके सवाल किस प्रकार से होने चाहिए, क्या-क्या बातें आप वहां पर करने जा रहे हैं। एक और फायदा पहुंचाती है ASSUME CLOSING, ये जो कस्टमर के मन में हेजिटेंसी होती है ना कि मैं पता नहीं अब कैसे रिएक्ट करूंगा या क्या बात होगी या नहीं होगी, तो हेजिटेंसी को दूर करता है और सीधा मुद्दे पर लेकर आता है। दोनों के लिए टाइम सेविंग है, सेलर के लिए भी टाइम सेविंग है और बायर के लिए भी टाइम सेविंग है। बट एक चीज आपने याद रखनी है, वो ये ASSUME CLOSING को यूज तभी करना जब आप अपने प्रोडक्ट से मिलने वाले सारे बेनिफिट्स जो हैं वो आप अपने कस्टमर को दिखा चुके हो। कस्टमर की लाइफ में क्या-क्या वैल्यू एडिशन आने वाला है आपके प्रोडक्ट की वजह से, आप अच्छे से वैल्यू को एस्टेब्लिश कर चुके हो, तब जाकर आप ये बात करना। अदरवाइज अगर बिना वैल्यू एस्टेब्लिश करे आप CLOSING की बात करोगे तो शायद CLOSING उतनी इफेक्टिव नहीं रहेगी। और इसमें एक और एडिशन मैं यहां पर देना चाहूंगा कि ये CLOSING तब सबसे इफेक्टिवली काम करती है।
तब सबसे असरदार काम करती है जब आपको बाइंग सिग्नल दिख रहे हैं। ऐसा नहीं कि बाइंग सिग्नल नहीं दिख रहे तो आप CLOSING नहीं करेंगे, तब भी करेंगे, बट जब बाइंग सिग्नल दिख जाए तो समझ लीजिए तब तो बिल्कुल सही टाइम आ चुका है CLOSING के इस फॉर्मूले को यूज करने का। बाइंग सिग्नल्स क्या होते हैं? एक कस्टमर कभी-कभी प्रेजेंटेशन के दौरान बाइंग सिग्नल्स देता है, जैसे कि वो गर्दन हिलाता है, नोट करता है आपकी बातों में, वो आपके द्वारा बोले गए स्टेटमेंट्स को रिपीट करता है और वो हैरानी से देखता है आपके द्वारा बोले गए बेनिफिशियल स्टेटमेंट्स को, अच्छा ऐसा भी हो सकता है, ये सारी बातें हो सकती हैं आपके प्रोडक्ट में या आपके प्लान में, ये सारी बातें हैं। तो ये सारी बातें जब करता है कस्टमर, इसका मतलब क्या है कि वो वहाँ पर अपना कंसेंट दिखा रहा है, इंटरेस्ट दिखा रहा है और बाइंग सिग्नल आपके साथ शेयर कर रहा है। तो आइए मैं आपको दो एग्जांपल देना चाहता हूं। एक एग्जांपल देता हूं आपको insurance का, कि अगर आप insurance का प्लान दिखा रहे हैं तो आप ASSUME CLOSING को कैसे यूज कर सकते हैं, और दूसरा एग्जांपल आपको देता हूं नेटवर्क मार्केटिंग का, कि उसमें भी आप ASSUME CLOSING को कैसे यूज कर सकते हैं। ASSUME CLOSING तो कहीं पर भी इस्तेमाल की जा सकती है। insurance की केस स्टडी पहले डिस्कस करते हैं। एक वहाँ पर एडवाइजर बैठा हुआ है, फाइनेंशियल एडवाइजर, उसने बहुत अच्छे से अपने कस्टमर को समझाया कि पॉलिसी से मिलने वाले बेनिफिट्स क्या-क्या हो सकते हैं, वैल्यू एडिशन क्या-क्या हो सकती है लाइफ के अंदर, सारी चीजें समझाने के बाद अब बारी आती है वहाँ पर पॉलिसी के लिए ऑर्डर मांगने की, वहाँ पर चेक मांगने की बारी आती है। बट कैसे मांगा जाए, क्या डायलॉग ऐसा बोला जाए, क्या बातें ऐसे की जाए, तो वो अज्यूम यानी मान ले कि मेरा जो सामने प्रोस्पेक्ट बैठा है ये खरीदने को रेडी है, वो ऐसा मान ले, बहुत पॉजिटिव CLOSING है ये, वो मान ले। और अगर वो मान चुका है तो क्या-क्या सवाल वहाँ पर होंगे। तो वो एक सवाल पूछ सकता है पहला कि सर एक बात बताइए, आप इस पॉलिसी में नॉमिनी किसको बनाना चाहेंगे? अभी उसने बोला नहीं है कस्टमर ने कि मैं खरीदने को तैयार हूँ, पर आप ASSUME कर चुके हैं कि वो खरीदने को रेडी है। तो सवाल आपने पूछा कि सर आप नॉमिनी किसको बनाना चाहेंगे, आप अपने पेरेंट्स को नॉमिनी बनाना चाहेंगे या अपनी वाइफ को, अपने बच्चों को, किसको नॉमिनी बनाना चाहेंगे? सर आप पॉलिसी डिलीवरी कहाँ पे चाहेंगे, आप कहाँ चाहेंगे पॉलिसी डिलीवर हो, या आपके घर पे डिलीवर हो या आपके ऑफिस में डिलीवर हो जाए। सर कईयों के पॉलिसी के अंदर क्या होता है, मेडिकल अंडरराइटिंग भी होती है, वहाँ पर मेडिकल टेस्ट करवाना पड़ता है उन लोगों को। तो आप ASSUME CLOSING में इसको पूछ सकते हैं कि सर मेडिकल अपॉइंटमेंट आपके लिए सबसे सूटेबल दिन कौन सा रहेगा मेडिकल टेस्ट के लिए, आप वीकडेज में करवाना चाहेंगे या वीकेंड्स में आप इसे कराना प्रेफर करेंगे। सर मोड ऑफ ट्रांजैक्शन क्या रहेगा, आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं या चेक के थ्रू करना चाहते हैं? और अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो पेटीएम भी है, गूगल पे भी है और ये सारी सुविधाएँ यहाँ पर मौजूद है, आप कौन सा करना चाहेंगे? और एंड में आप बोल सकते हैं कि सर फॉर्म रजिस्ट्रेशन के लिए अगर फिजिकल फॉर्म है तो फॉर्म रजिस्ट्रेशन के लिए, ऑनलाइन है तो वहाँ पर आप दोनों में ऐसा बोल सकते हैं सर फॉर्म रजिस्ट्रेशन के लिए मुझे आपके नाम के करेक्ट स्पेलिंग जानने ताकि मैं पेपर वर्क जो है कंप्लीट कर लूँ। तो इस पेपर वर्क को कंप्लीट करने के लिए आपका नाम करेक्ट मुझे स्पेलिंग प्लीज बता देंगे, या मुझे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आप दे सकते हैं, आप जैसे कि आपका आधार कार्ड या पैन कार्ड, जिससे मैं फॉर्म का जो प्रोसेस है इसको कंप्लीट यहाँ पर कर लूँ। अब देखो आपने पाँच चार सवाल पूछे, सवाल और भी हो सकते हैं बट ये चार पाँच सवाल जो है लीड कर रहे हैं एक एक करके CLOSING की तरफ। अब दो सूरत यहाँ पर होंगी, एक सूरत तो यहाँ पर यह होगी कि आपका कस्टमर कहेगा, एक एक करके जवाब देता रहेगा आपको और वो बिल्कुल पॉइंट पर पहुँच जाएगा। हो भी सकता है यहाँ पर आपका कस्टमर आपको कोई ना कोई ऑब्जेक्शन दे दे।
अगर वो ऑब्जेक्शन देता है तो भी खुश रहना, क्योंकि दुनिया के जितने महान sales के लोग हैं वो ऑब्जेक्शन से ही sales निकाल कर लाते हैं। मुसीबत तो वहां पर आती है जहां पर आपका कस्टमर ऑब्जेक्शन ही नहीं देता और चुप करके बैठा रहता है। वो सबसे बेकार मीटिंग होती है, क्योंकि वहां पर आप क्रैक नहीं कर सकते। जहां ऑब्जेक्शन आ रहा है वहां तो आप खुश हो जाइए, क्योंकि ऑब्जेक्शन का मतलब है सॉल्व करो और पैसे ले जाओ। सॉल्व करो उसके ऑब्जेक्शन को, कस्टमर के ऑब्जेक्शन को, और आप पैसे लेके वहां से जा सकते हैं। तो ये तो था insurance का। अब आइए मैं नेटवर्क मार्केटिंग की बात करता हूं। अब नेटवर्क मार्केटिंग का प्लान दिखा रहे हैं, अच्छे तरीके से आपने सारे बेनिफिट्स वहां पे शेयर कर दिए, वैल्यू एडिशन कर दी वहां पर। अब आप पूछ सकते हैं वहां पर कि सर मैंने इस प्लान के अंदर, इस प्रोसेस में आपको तीन चीजें दिखाई हैं। एक था प्रोडक्ट पार्ट, एक है बिजनेस पार्ट और एक है टेस्टिमोनियल पार्ट। टेस्टिमोनियल मतलब जैसे लोगों की जिंदगी बदलती है, एक वो वाला पार्ट था। आपको तीनों में से सबसे अच्छा पार्ट कौन सा लगा? आपको प्रोडक्ट पार्ट सबसे अच्छा लगा, बिजनेस पार्ट सबसे अच्छा लगा या टेस्टिमोनियल सबसे? आपने सीधा मुद्दा नहीं मांगा उससे कि बताइए सर पैसे कितने दे रहे हो और प्रोडक्ट मेरा कब ले रहे हैं, ये नहीं पूछा। और ये सवाल तो कभी पूछना भी नहीं है कि सर प्रोडक्ट कब खरीदेंगे, कहां खरीदेंगे, कितने का खरीदेंगे। ऐसे सवाल बिल्कुल मत पूछना जिसके जवाब आपको नहीं चाहिए। ASSUME CLOSING में वो सवाल पूछे जाते हैं जो सवाल लीड करता है CLOSING की तरफ। तो पहला सवाल क्या था? Which part of the presentation you like the most? Product part अच्छा लगा, बिजनेस पार्ट अच्छा लगा या टेस्टिमोनियल पार्ट अच्छा लगा? फिर आप पूछ सकते हैं वहां पर कि आप प्रोडक्ट्स की डिलीवरी कहां पे चाहेंगे? आप चाहेंगे आपके घर पर प्रोडक्ट्स आ जाए या आप चाहेंगे आपके ऑफिस में प्रोडक्ट आएंगे? आप यहां पर मोड ऑफ ट्रांजैक्शन क्या यूज करना चाहते हैं? आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या यूपीआई के थ्रू करना चाहते हैं, या आप स्टोर पर जाकर परचेजिंग करना चाहते हैं? आप मोड ऑफ जो ट्रांजैक्शन है वो कौन सा यूज करना चाहते हैं? आप बोल सकते हैं आप मुझे पेपर वर्क कंप्लीट करने के लिए अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स अगर दे पाए तो मैं केवाईसी कंप्लीट कर लूं और प्रोसेस पूरा यहां पर हो जाए। तो ये चार पांच सवाल से आप यहां पर ASSUME CLOSING कर सकते हैं। दोस्तों ASSUME CLOSING का एक ही मकसद होता है, CLOSING को डन करना, नहीं तो ऑब्जेक्शंस को निकालना। ऑब्जेक्शंस निकालना ये भी मकसद है CLOSING का। ऑब्जेक्शन आएगा और दुनिया के महान लोग जो हैं sales के, वो ऑब्जेक्शन से डरते नहीं है, वो ऑब्जेक्शंस का सामना करते हैं और अच्छा आंसर देके उसको वहां पर क्लोज करते हैं। तो दोस्तों ये मकसद था ASSUME CLOSING का आपके साथ शेयर करने का। इसको यूज करके देखिए, बहुत आसान तरीका है, प्रैक्टिस की बात है। जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपकी CLOSING रेशियो जो है इंक्रीज हो जाएगी इसके अंदर। तो इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद कि इस VIDEO को आपने देखा। जरूर लाइक करें, कमेंट करें अगर कुछ भी अच्छा लगा, और शेयर करें उन सब लोगों के साथ अगर आपकी इंडस्ट्री के लोग हैं जो इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और बहुत तरक्की चाहते हैं, उनके साथ ये CLOSING टेक्निक जो है जरूर शेयर करें, क्योंकि उनकी बहुत हेल्प करेगी। और अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, जरूर करिएगा, बेल आइकन हिट करिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so very much इस VIDEO को देखने के लिए। Thank you.